दोस्तों, अगर किसी लड़का या लड़की की शादी में रुकावट आ रही है तो केवल ये छह टोटके करने से रुकावट दूर हो जाती है और शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस साल आपकी शादी पक्की हो जाए तो हम आपको गुरुवार के दिन करने वाले अचूक टोटके बता रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहला विवाह योग युवक या युवती जिस पलंग पर सोते हैं, उसके नीचे लोहे की वस्तुएँ या कबाड़ा उस कमरे में नहीं रखना चाहिए। इससे भी विवाह में बाधा आती हैं। दूसरा दोस्तों, गुरुवार के दिन या पूर्णमासी के दिन बट वृक्ष पर जल चढ़ा करके एक से आठ परिक्रमा करनी चाहिए। इससे अगर मंगलिक दोष के कारण या सप्तम भाव में पापी ग्रहों के कारण रुकावट आ रही है तो वो दूर हो जाती है और गुरुवार के दिन केले के पेड़ की पूजा ज़रूर करें। तीसरा दोस्तों, जिन लोगों की शीघ्र विवाह की कामना हो, उन्हें चाहिए कि गुरुवार के दिन आटे के दो पेड़े बनाएँ, थोड़ी सी हल्दी लगा करके उसमें थोड़ी सी चने की दाल गुड़ रख करके गाय को खिलाना चाहिए। ऐसा सात गुरुवार खिलाने से शीघ्र शादी के योग बनते हैं। चौथा दोस्तों, हर लड़की या लड़का जिसकी शादी में रुकावट आ रही है तो उन्हें चाहिए कि एक नारियल लें और नारियल लेकर के सोमवार के दिन शिवलिंग के आगे रख करके, क्योंकि शिवलिंग पर नारियल का पानी नहीं चढ़ाया जाता, साबुत नारियल रखा जाता है। अगर कन्या है तो ओम श्री वर प्रदाय श्री नमः, ओम श्री वर प्रदाय श्री नमः, इस मंत्र की एक माला जाप करें। और लड़का कर रहा है तो उसे ओम नमो भगवते महादेवाय, ओम नमो भगवते महादेवाय, इस मंत्र का जाप करके उसे वहीं पर चढ़ा के आ जाना चाहिए। ऐसा पांच सोमवार करने से विवाह के योग बनते हैं। दोस्तों, पांचवा जो है, नित्य प्रति शिव पार्वती के एक साथ पूजा करने से भी विवाह के योग बनते हैं और इच्छा पूरी होती है। शिवलिंग पर कच्चा दूध, बेल पत्र आदि अक्षत आदि चढ़ा करके पूजा करनी चाहिए। और छठा दोस्तों, गुरुवार के दिन एक चुटकी हल्दी पानी में डाल करके स्नान करना चाहिए। ये नित्य गुरुवार को एक चुटकी हल्दी जरूर डालें। दोस्तों, ये हमने छह उपाय बताए हैं। इन उपायों को करने से विवाह की सभी रुकावट दूर होती हैं और शीघ्र शादी के योग बनते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सभी को।